Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Cardiac Terminology के बारे में। तो कुछ एक टर्म्स हैं जो कि हार्ट से रिलेटेड हैं या फिर इन्हें हम Cardiac Terminology भी बोलते हैं। तो ये सिर्फ हार्ट से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी ही होती हैं, जैसे कि टैकीकार्डिया। टैकीकार्डिया हम बोलते हैं जब हार्ट रेट जो है वो हंड्रेड बीट पर मिनट हो जाती है, यानी कि मोर देन हंड्रेड हो जाती है या फिर हंड्रेड बी पी एम हो जाती है। ठीक है, इसी तरह से काफ़ी सारी टर्मिनोलॉजी हैं, सभी को हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो फर्स्ट है हमारे tachycardia. Heart rate is hundred beat per minute, यानी कि हंड्रेड प्लस अगर हो जाती है, हंड्रेड है या फिर हंड्रेड से ज़्यादा हार्ट रेट हो जाता है तो टैकीकार्डिया की कंडीशन पेशेंट को हो जाती है। ऐसे ही है हमारा ब्रेडिकार्डिया। तो ब्रेडिकार्डिया में क्या होगा, heart rate less than sixty beat per minute. अगर हार्ट रेट क्या है, अगर सिक्सटी से कम हो जाता है तो उसे हम, उस कंडीशन को हम बोलते हैं ब्रेडिकार्डिया, यानी कि पेशेंट को क्या हो गया है, ब्रेडिकार्डिया हो गया है। नेक्स्ट आता है हमारा फिब्रिलेशन। तो फिब्रिलेशन क्या है, एक तरह से ये भी क्या है, हार्ट कंडीशन है जिसमें क्या होगी, एट्रियम की जो कंडीशन है, यानी कि ये इरेगुलर हार्ट बीट हो जाएगी, रैपिड हार्ट बीट हो जाएगी। ठीक है, एक तरह से ये भी क्या है, एक अरिदमा हो जाएगा पेशेंट को। अरिदमा नेक्स्ट है हमारा अरिदमा। अरिदमा क्या है, इरेगुलर हार्ट बीट। तो फिब्रिलेशन में भी यही हो रहा है और अरिदमा इसका सेकंड मीनिंग है फिब्रिलेशन का। तो अरिदमा में क्या हो रहा है, इरेगुलर हार्ट बीट हो रही है, यानी कि कभी रैपिड हो जाती है या फिर कभी स्लो हो जाती है। तो हार्ट बीट जो है वो एक नॉर्मल कंडीशन में नहीं चल रही है। उसके बाद आता है मायोकार्डियम। मायोकार्डियम क्या होती है, ये हार्ट मसल होती है। ठीक है, इंडोकार्डियम, मायोकार्डियम, ये क्या है, सारी हार्ट की मसल्स हैं। तो मायोकार्डियम क्या है, हार्ट मसल। पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन, ये भी पेरिकार्डियम क्या है, मेम्ब्रेन है ये। ठीक है, हार्ट की एक मेम्ब्रेन है। Asystole, no systole contraction. Asystole क्या है, ये एक कॉन्ट्रैक्शन कंडीशन है। तो इसमें क्या हो रहा है, सिस्टोलिक कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा है। सेकंड आता है हमारा, नेक्स्ट आ रहा है हमारा पाल्पिटेशन। हार्ट स्किप बीट और फ्लटर्स, यानी कि हार्ट क्या है, बीट करना स्किप कर देता है जब, ठीक है, यानी कि जो हार्ट रेगुलर बीट कर रहा है उसमें वो स्किप कर जाता है, यानी कि कभी वो जो है वो हार्ट बीट नहीं कर पाता है या फिर वो टाइम पर बीट नहीं कर रहा है। ऐसे नोड्स, ऐसे नोड क्या है, electrical pace maker of heart, यानी कि ये क्या है, एक इलेक्ट्रिक करंट होता है। ठीक है, पेस मेकर की तरह काम करता है ऐसे नोड्स। एवी नोड क्या है, transmit SA signal from atrium to ventricles. यहाँ पे एवी नोड से ऐसे क्या करे, ये इलेक्ट्रिक करंट देता है हार्ट को। ठीक है, ऐसे नोड का काम होता है हार्ट को पंप करना, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट देना जिससे हार्ट जो है वो बीट कर सके। और एवी नोड क्या कर रहा है, उन सिग्नल को रिसीव कर रहा है, यानी कि जो ऐसे नोड काम कर रहा है उसको एवी नोड ट्रांसमिट करता है और एट्रियम टू वेंट्रिकल्स तक पहुंचाता है।
तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो कि हमारे कार्ड हार्ट से रिलेटेड है, Cardiac Terminologies हैं, जो आपको हमेशा ही पढ़ने को मिलती हैं जब भी आप फर्स्ट ईयर से लेकर के एंड तक आपको ये सारी टर्म्स जो हैं वो पढ़ने को मिलती हैं। तो ये टर्म आपने याद रखनी है, आपसे प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में भी पूछा जा सकता है या फिर आपके जो कंपटीशंस एग्ज़ाम होते हैं, आप जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें भी ये पूछी जा सकती हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.